तो दोस्तों gargi puruskar 2021-22 को लेकर एक बड़ा अपडेट लेकर आया हूं बालिकाओं के लिए, और अपडेट है gargi puruskar के ऑनलाइन आवेदन फॉर्म को लेकर। डिटेल के साथ पूरी जानकारी बताऊंगा, मेरे साथ वो आप बने रहे। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका अपना साथी RAJ GURU JI और आप देख रहे हैं Raj school help YouTube channel. दोस्तों अपडेट की शुरुआत करने से पहले एक बात आपको कहना चाहूंगा। देखिए, इस वीडियो में मैं gargi puruskar के बारे में आगे जो भी जानकारी देने वाला हूं या जो भी बातें आपको बताने वाला हूं उनको बड़े ही ध्यान से और गौर लगा के आपको सुनना है, वरना फिर फालतू में आप वीडियो के नीचे कमेंट करोगे। चलिए अपडेट की बात करते हैं। और दोस्तों अपडेट है gargi puruskar 2021-22 के ऑनलाइन आवेदन फॉर्म है वो एक बार फिर से शुरू हो गए। लेकिन सुनो सुनो गौर से सुनो, ये ऑनलाइन आवेदन फॉर्म है सभी बालिकाओं के लिए शुरू नहीं हुई। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि जिन बालिकाओं ने सत्तर दो हजार उन्नीस बीस में यानी वर्ष 2020 में कक्षा 10वीं पास की थी और कक्षा 10वीं पास करने के बाद gargi puruskar प्राप्त करने के लिए उन्होंने कक्षा 11वीं में प्रथम किस्त के लिए ऑनलाइन आवेदन किया था और उन्हें प्रथम किस्त भी मिल गई थी। उसके बाद कक्षा 12 में वर्तमान सत्र में सेशन 2021-22 में कक्षा 12 में अध्ययनरत हैं और उन्होंने द्वितीय किस्त प्राप्त करने के लिए भी ऑनलाइन आवेदन फॉर्म है वो भरा था। तो कुछ बालिकाओं को तो द्वितीय किस्त के पैसे मिल गए, कुछ को अभी तक भी नहीं मिले। लेकिन यहां पे देखिए तकरीबन तकरीबन बालिकाओं ने द्वितीय किस्त के लिए ऑनलाइन आवेदन फॉर्म अप्लाई कर दिए थे, लेकिन उसके बावजूद भी बहुत सारी ऐसी बालिकाएं थी जिन्होंने द्वितीय किस्त के लिए ऑनलाइन आवेदन फॉर्म नहीं भर पाए थे, क्योंकि लास्ट डेट थी वो 10 जुलाई 2021 थी द्वितीय किस्त के लिए। क्योंकि आपको पता है कि gargi puruskar की जो राशि है वो 6000 रुपए होती है, जो कि दो समान किस्तों में मिलती है, तीन तीन हजार रुपए की। एक किस्त कक्षा 11 में अध्ययन होने पर मिलती है और दूसरी जो किस्त है वो कक्षा 12 में अध्ययनरत होने के बाद है वो मिलती है। लेकिन कुछ बालिकाओं ने तो आवेदन कर दिया और कुछ ने नहीं किया। तो ये जो अपडेट ऐसी बालिकाओं के लिए है कि जिन्होंने वर्ष 2020 में कक्षा 10वीं पास की है और जिन्होंने वर्तमान में यानी सेशन 2021-22 में कक्षा 12 में अध्ययनरत हैं और द्वितीय किस्त के लिए ऑनलाइन आवेदन फॉर्म किसी भी कारण से नहीं भर पाए, तो उनके लिए जिन्होंने अभी तक द्वितीय किस्त के लिए ऑनलाइन आवेदन फॉर्म नहीं भरा है तो वो अपना ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भर सकते हैं। और इसकी फिलहाल जो लास्ट डेट है वो 10 मार्च 2022 है, यानी आपको 10 मार्च 2022 से पहले पहले gargi puruskar की द्वितीय किस्त के लिए ऑनलाइन आवेदन फॉर्म वो भरना पड़ेगा। अगर आपको ऑनलाइन फॉर्म भरने के बारे में नहीं पता है तो इसके रिगार्डिंग भी मैंने काफी सारे वीडियो बना रखे हैं। कोशिश करूंगा कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपके सभी लिंक है आपको प्रोवाइड करवा दूं। आई बटन में भी लिंक मिलेंगे, वीडियो के लास्ट में एंड स्क्रीन में भी आपको मिलेंगे कि उसमें आपको क्या-क्या चाहिए। तो वो सारी फॉर्मेलिटीज पूरी करके आप 10 मार्च से पहले पहले अपना ऑनलाइन आवेदन फॉर्म वो भर दीजिएगा।
अब देखिए दोस्तों, ये जो अपडेट आया है इसके लिए भी मैंने डिपार्टमेंट से पहले बात की थी कि क्योंकि मेरे सामने बहुत सारे ऐसी बालिकाओं की समस्याएं आ रही थी कि जो द्वितीय किस्त के लिए ऑनलाइन आवेदन फॉर्म नहीं भर पा रही थी। तो मैंने आज से तकरीबन 15 या 20 दिन पहले है डिपार्टमेंट को मेल की थी और उन्होंने सूचित किया था कि ऐसी ऐसी समस्या चल रही है। तो हो सकता है कि शायद उस मेल का असर उन पे पड़ा हो या फिर और कोई कारण भी हो सकता है। मैं ये नहीं कहूंगा कि मेरी वाली मेल पे असर उनका पड़ा है, लेकिन फाइनली ये कहेंगे कि एक बार फिर से ऑनलाइन आवेदन वो शुरू हो गए। अब यहाँ पे वीडियो में चलते चलते एक जानकारी आपको देना चाहूंगा। देखिए, बहुत सारी ऐसी बालिकाएं हैं जिन्होंने वर्ष 2021 में या तो कक्षा 10वीं या फिर कक्षा 12वीं वो पास किए। तो कक्षा 10वीं के लिए तो ये gargi puruskar होता है और कक्षा 12वीं पास करने के बाद इसे बालिका प्रोत्साहन राशि बोला जाता है। तो फिलहाल जिन्होंने वर्ष 2021 में 10वीं या फिर 12वीं पास किए उनके फिलहाल ऑनलाइन आवेदन शुरू नहीं हुए हैं। अब आगे होंगे, कब तक होंगे इसकी मुझे भी जानकारी नहीं है और डिपार्टमेंट ने भी इसके बारे में कोई भी जानकारी नहीं दी। जैसे इसके बारे में कोई अपडेट आएगा तो आगे की वीडियो के अंदर मैं आपको जरूर जानकारी दूंगा। तो ऐसे में सेशन 2020-21 वाले को मामले को लेकर के, यानी जिन्होंने वर्ष 2021 में या तो 10वीं या फिर 12वीं पास किए, तो ये फालतू में वो कमेंट ना करे कि आवेदन कब से शुरू होंगे होंगे तो आगे की वीडियो में आपको जरूर बताऊंगा जैसे इसके बारे में अपडेट आएगा। तो इसलिए यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं और अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा लीजिएगा, ऑल नोटिफिकेशन उसे भी ऑन कर लीजिएगा ताकि इसी प्रकार से नई नई वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। और दोस्तों चलते चलते एक और जानकारी आपको देना चाहूंगा। देखिए, gargi puruskar के जितने भी नियम हैं, रूल हैं, सभी आपको हमारी वेबसाइट पे मिल जाएंगे। और हमारी वेबसाइट का नाम है W W W dot RAJ GURU JI dot com है। वहां पे आप विजिट करोगे, gargi puruskar का लिंक मिलेगा, सारी जानकारी वहां पर भी दी गई है। लेटेस्ट जो आदेश आते जाएंगे वो सब जानकारी आपको वहां पर भी वो मिलते रहेंगे। जानकारी अच्छी लगी हो तो यार वीडियो को लाइक कर देना और शेयर कर देना, और चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।